Welcome to new nursery. किसान साथियों, आप सब लोग जानते हैं कि litchi का मौसम आने वाला है और अभी फ़िलहाल फ्लावरिंग इसमें चालू है। तो इस फ्लावरिंग को fruit में कन्वर्ट होने के लिए लगभग साढ़े तीन से चार महीने का टाइम लगेगा। और आपको आप सभी लोग जानते हैं कि litchi का स्वाद कैसा है और आ, मेरे हिसाब से ऑल ओवर इंडिया में हर एक बंदे की पसंदीदा fruit में litchi शामिल है। सो, आज का इस वीडियो का हमारा जो मेन टॉपिक है वो ये है, क्या कोई किसान अगर चाहे तो litchi को क्या कमर्शियली फार्मिंग में अच्छा प्रॉफिट ले पाएगा? तो इसी मेनली टॉपिक के ऊपर आज डिटेल में आज हम बात करने वाले हैं। सो, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। जो प्लांट आपको दिखाया जा रहा है इसका उम्र है सिर्फ सात आठ साल उम्र है इसका और इसका हाइट होगा लगभग दस से बारह फीट। और आ, ये जो पौधा आपको दिखाया जा रहा है ऊपर से नीचे तक बिल्कुल फ्लोरिंग से लदा हुआ है। और आपको भी पता है कि ये जो litchi है वो गुच्छे में आता है और इसका जो सबसे बड़ा ख़ास बात है ये किसी भी बंजर ज़मीन में भी अगर आप इसका प्लांटेशन कर देते हैं तो बहुत आ, आसानी से वो ग्रो कर जाता है। और इंडिया की हर जलवायु में लगभग ये फिट हो जाता है और हर एक बंदे की पसंदीदा वैरायटी है। और आपके लिए ये जो वैरायटी है अपॉर्चुनिटी, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी इसलिए है क्योंकि बहुत ही कम ऐसे किसान हैं जो आज के टाइम पे इसका कमर्शियली फार्मिंग कर रहे हैं, क्योंकि इसका फार्मिंग करने करने के बाद लगभग इनकम आने में आपको तीन चार साल वेट करना पड़ता है। लगभग एक से डेढ़ साल इसमें फ्लावरिंग आने में लग जाता है और एक दो साल के पौधे से आप ज़्यादा फ्रूटिंग नहीं ले पाओगे, क्योंकि इसका ग्रोथ बाकी वैरायटी बाकी fruit प्लांट की कंपैरिजन में बहुत ही कम है। लेकिन अगर एक बार आप में आपको इसमें से इनकम आना शुरू होता है तो जब तक आप ज़िंदा रहोगे तब तक आपको इनकम आती रहेगी। लेकिन इसका कोई ऑल टाइम वैरायटी अभी तक मार्केट में नहीं आया। ये देसी वैरायटी मतलब साल में सिर्फ एक ही बार फ्रूटिंग देने में सक्षम है और गर्मी के टाइम पे वो देता है, ठीक है। और ये जो सात आठ साल का पौधा आपको दिखाया जा रहा है इसमें से हमें लगभग तीस से पैंतीस किलो के आसपास फ्रूटिंग की प्राप्ति होगी। और आपको भी पता है कि ये मार्केट में बहुत ही ज़्यादा महंगा मिलता है, लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास एक किलो fruit की कीमत होता है और मिनिमम बीस पच्चीस fruit में एक किलो बन भी जाता है। और अगर सौ रुपये भी अगर आपको होलसेल प्राइस मिले तो एक प्लांट से आपका तीन हज़ार रुपये बनेगा। एक एकड़ में लगभग पंद्रह बाई पंद्रह फीट में करेंगे तो साढ़े तीन सौ से चार सौ पौधे लग जाएंगे।
तो एक पौधे से आपका तीन हज़ार और चार सौ पौधे से आप लगभग बारह लाख रुपए अर्निंग कर पाएंगे जब इसका उम्र पाँच साल छः साल होगा। ठीक है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो वैरायटी है बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल वैरायटी में शुमार है। लेकिन एक ही बात है, इसमें से अच्छा इनकम आने में आपको चार से पाँच साल वेट करना पड़ेगा। और ये सभी लोग जानते हैं कि सब्र का फल मीठा होता है, तो आपको सब्र करना पड़ेगा, पेशेंस रखनी पड़ेगी, तभी जाके आगे जाके आपको एक अच्छी इनकम और फ्रूटिंग दोनों मिलेगा। ठीक है, ये जो मदर प्लांट आपको दिख रहा है, इसमें से हम गुट्टी कलम के ज़रिए बहुत सारे प्लांट तैयार करते हैं। हर साल हम बहुत सारे किसान को प्रोवाइड भी करते हैं और उन वहाँ से जो रिस्पांस हम लोगों को मिलता है वो काफ़ी अच्छा होता है। हमारे नर्सरी पे आपको इसका जो पौधा है वो होलसेल प्राइस में मिल जाएगा। बहुत किसान फ़ोन करके पूछते हैं कि मैं यूपी से बोल रहा हूँ, मैं एमपी से बोल रहा हूँ, मैं केरला से बोल रहा हूँ, क्या मेरे यहाँ पर डिलीवरी होगा, क्या मेरे यहाँ पर litchi का पौधा उगेगा। मैं उनके लिए मैसेज देना चाहता हूँ कि litchi ऐसा एक पौधा है जो इंडिया की हर जलवायु में आसानी से फ्रूटिंग देने में सक्षम है। लेकिन इसमें सिर्फ एक ही बात है, आपको शुरू शुरू में बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा। ठीक है, आप अगर आप पेशेंस रख के चलते हो तो आगे जाके आपको बहुत ही मुनाफा मिलेगा, इसमें कोई आ, मतलब दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसका जो पौधा है वो होलसेल प्राइस में हमारे पास नर्सरी पे आपको मिलेगा। आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं, बाई ट्रेन से हम भिजवाएंगे और आपके जो नज़दीकी स्टेशन है वहाँ पर माल पहुँच जाएगा। आपको कष्ट करके मतलब स्टेशन पे जाके आपको पौधा उठा के आपको घर लेके आना होगा। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में हम देते हैं। सो दोस्तों, I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल रही होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप अपने करीबी रिश्तेदार और दोस्त के साथ भी इस का लिंक शेयर कर सकते हैं, ताकि वो भी अपने ज़िंदगी को थोड़ा सा डेवलप कर पाए और इससे हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलेगी। क्योंकि हमारा आ, आ, ये जो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इनकम लेना नहीं है। अगर हमारे वजह से कुछ किसानों को भला होता है तो वही हमारे लिए फ़ायदे की बात है। आई आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ और तब तक के लिए गुड बाय।